Hello parents and welcome back to my channel. आज हम कुछ ऐसे foods के बारे में बात करेंगे जो बच्चों को ज़्यादा खिलाने से बच्चे की ब्रेन और मेंटल डेवलपमेंट पर बुरा असर पड़ता है। ऐसे कुछ foods हैं जो बच्चों को बहुत कम खिलाना चाहिए, जहाँ तक हो सके उतना अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये जो foods है वो बच्चों को ज़्यादा खिलाने से उसका बुरा असर पड़ता है बच्चे के मेंटल डेवलपमेंट पर और उनका brain development पर। तो वीडियो बहुत खास है, बहुत इन्फॉर्मेटिव है, बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक देखिएगा। पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जिस food के बारे में मैं बात करूंगी जो बच्चे के ब्रेन और memory के लिए बहुत बुरा होता है वो है कलरफुल foods, मतलब जिसमें आर्टिफिशियल कलर मिला हुआ होता है, जिसमें हाई शुगर होता है, जैसे कि वो मल्टी कलर जेलीज़ या कलर्ड कैंडीज़ वगैरह जो मिलता है मार्केट में। ब्राइट कलर के कैंडीज़ या ब्राइट कलर के जेलीज़ बहुत ईजीली अवेलेबल होते हैं और मज़ेदार बात यह है कि बच्चे को ये सब कुछ खाना बहुत ज़्यादा पसंद भी आता है। बट ये सब कुछ foods बच्चे के brain development पर बहुत बुरा असर करता है। इसमें आर्टिफिशियल कलर होता है, हाई शुगर होता है, जो कि बच्चे के ब्रेन और उसकी memory के लिए बहुत बुरा होता है। ये आर्टिफिशियल कलर जिसमें मिला होता है, ये सब कुछ foods बच्चे को ज़्यादा खिलाने से एंग्जाइटी, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर या हेडेक भी हो सकता है आपके बच्चे को। तो इसलिए थोड़ा सा सावधान रहिए। ये जो आर्टिफिशियल कलर मिला हुआ खाना है वो जितना हो सके उतना आप बच्चे को कम दीजिए तो बच्चे के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। सेकेंडली, क्विक स्नैक्स जो क्विकली बन जाती है, जैसे कि पिज़्ज़ा, बर्गर या नूडल्स जो दो मिनट में बन के रेडी हो जाता है, ये सब कुछ भी बच्चे के ब्रेन और बच्चे के memory के लिए बहुत बुरा होता है। ये सब कुछ जल्दी जल्दी रेडी हो जाता है, मतलब चुटकी में बन जाती है बस दो मिनट में, इसलिए हम लोग ये जल्दी जल्दी अपने बच्चे को दे भी देते हैं। बट ये सब कुछ बच्चे के ब्रेन और उसकी memory पर बहुत बुरा असर करता है। इस सब में प्रिजर्वेटिव होता है जो ऑब्वियसली बच्चों के लिए बहुत बुरा होता है। ये जो प्रोसेस्ड food है ये सब कुछ बच्चे को ज़्यादा खिलाने से बच्चे मूडी बन जाते हैं। देखना आपका बच्चे का मूड स्विंग बहुत ज़्यादा होगा अगर ये सब कुछ आप बच्चे को ज़्यादा खिलाएंगे, उसके बिहेवियर में बहुत सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेगा, या तो फिर ये सब कुछ ज़्यादा खिलाने से बच्चों में हाइपर एंग्जाइटी भी देखा जा सकता है। इसलिए ये जो क्विक स्नैक्स होता है ये सब कुछ बच्चे को जितना हो सके उतना कम देना ही बेहतर होगा। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि स्नैक्स टाइम पे भी आप घर पे ही कुछ बना के रखिए ताकि आप इजीली बच्चे को दे सके, या तो फिर आप बेस्ट है कि स्नैक्स टाइम पे आप अपने बच्चे को कोई फ्रूट दे रहे हो जो कि बच्चे के हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा और बच्चे के brain development के लिए भी बहुत अच्छा होगा। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोलूँगी कि आप बच्चे को ये सब कुछ बिल्कुल भी मत दीजिए, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि ज़माना ही ऐसा है, हर एक बच्चे को ये सब कुछ बहुत पसंद होता है। किस बच्चे को पिज़्ज़ा, बर्गर या नूडल्स वगैरह नहीं पसंद, मेरी बेटी को भी बहुत पसंद है। बट ये सब कुछ आपको कंट्रोल में रह के बच्चे को देना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि क्विकली बन जाती है तो आप हर रोज़ बना के यही दे रहे हो, ऐसा नहीं है। आप महीने में एक दिन दे सकते हो तो काफ़ी होगा आपके बच्चे के लिए और उतना ज़्यादा बुरा असर भी नहीं करेगा। नेक्स्ट, ऐसे foods जिसमें कैफीन होता है वो भी बच्चे के ब्रेन और memory के लिए बहुत बुरा होता है। कैफीन यूजुअली टी, कॉफ़ी इस सब में होता है, बट चॉकलेट में भी कैफीन होता है और हर एक बच्चे को चॉकलेट बहुत ज़्यादा पसंद आता है, इसीलिए चॉकलेट भी आपको सोच समझ के अपने बच्चे को देना है। मतलब आ, बिल्कुल नहीं देना है ऐसा नहीं हो सकता है, बट सोच समझ के थोड़ा कंट्रोल में रह के ही दीजिए। ज़्यादा कोई भी चीज़ अच्छा नहीं होता है। अगर चॉकलेट भी अगर आप अपने बच्चे को ज़्यादा देंगे तो उसका बुरा असर उसकी ब्रेन और memory पर भी पड़ेगा और उसका ओवरऑल हेल्थ पर भी पड़ेगा। तो इसलिए चॉकलेट भी आप जितना हो सके उतना बच्चे के लिए अवॉइड कीजिए या तो फिर कंट्रोल में रह के ही अपने बच्चे को दीजिए। और हाई शुगर foods जैसे कि pastry, cake, juice, cold drinks वगैरह, ये सब कुछ भी बच्चे के ब्रेन और मेंटल डेवलपमेंट पर बहुत बुरा असर करता है। मतलब कि बच्चे को पेस्ट्रीज़, केक, कुकीज़ या तो फिर ड्रिंक्स वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद होता है। सिर्फ बच्चों को नहीं, हमें भी बहुत ज़्यादा पसंद होता है, बट बच्चों में इसका बुरा असर पड़ता है, उनकी ब्रेन और उसकी memory पर बहुत बुरा असर करता है ये सब कुछ हाई शुगर foods जिसमें हाई शुगर होता है। इसमें शुगर के अलावा और कुछ नहीं होता है, कोई भी न्यूट्रिशन नहीं होता है। ये पेस्ट्रीज़ या कुकीज़ में कोई न्यूट्रिशन नहीं होता है सिवाय शुगर के। तो इसलिए ये सब कुछ अगर आप बच्चे को देंगे बहुत ज़्यादा तो उसका बुरा असर बच्चे के ब्रेन और memory के साथ साथ उसका उसके ओवरऑल हेल्थ पर भी पड़ता है। इसलिए ये सब कुछ भी आप जितना हो सके उतना बच्चे के लिए अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और अगर आप मेरे डेली व्यूअर हो तो आपको पता होगा कि मैंने बहुत सारे वीडियोस में मैं यही बोलती हूँ कि बच्चे के लिए जूस आप घर पे बना के बच्चे को दीजिए। कभी भी पैक्ड जूस जो बाज़ार में मिलता है वो ला के बच्चे को बिल्कुल भी मत दीजिए, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा शुगर होता है। आप घर पे फ्रेश फ्रूट्स लाइए, उसमें से जूस निकल के बच्चे को दीजिए, वो ज़्यादा बेहतर होगा आपके बच्चे के लिए। वो जो पैक्ड फ्रूट जूस मिलता है बाज़ार में, वो अगर अपने बच्चे को देंगे तो उसमें कोई न्यूट्रिशन नहीं होता है सिवाय शुगर के। इस सब के अलावा रिफाइंड कार्ब्स जैसे कि मैदा, हाई मरकरी फिश, ये सब भी बच्चे के ब्रेन और memory के लिए उतना अच्छा नहीं होता है। ये सब भी जितना हो सके उतना अगर अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। आप बच्चे को क्या खिला रहे हो, मतलब बच्चे का डाइट बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है बच्चे के मेंटल डेवलपमेंट पर, इसलिए बच्चे का डाइट सही होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चे को हमेशा ऐसा खाना देना चाहिए जो उसकी ओवरऑल हेल्थ के लिए अच्छा हो, उसकी ब्रेन के लिए अच्छा हो, उसकी memory के लिए अच्छा हो। ये सब जो अनहेल्दी चीज़ें हैं जो बच्चे की memory और ब्रेन के लिए उतना अच्छा नहीं होता है, ये सब कुछ जितना हो सके उतना बच्चे के लिए अवॉइड करना ही बेहतर होगा। मैं फिर से वही बोलूँगी कि ऐसा नहीं है कि आप बच्चे को बिल्कुल भी मत दें, क्योंकि ये संभव नहीं है। आसपास इजीली अवेलेबल है, सब लोग खाते हैं, तो ऑब्वियसली बच्चे भी चाहेंगे, ज़िद करेंगे, तो आपको बच्चे को देना ही पड़ेगा। बट कंट्रोल में रह के दीजिए, हर रोज़ देना सही नहीं होगा।
आप कंट्रोल में रह के अगर देंगे तो कोई भी बुरा असर बच्चे के memory पर या उसकी brain development पर नहीं पड़ेगा, बट आपको कंट्रोल में रह के ये सारी चीज़ें देना चाहिए। हाँ, ऐसे कुछ foods भी है जो बच्चे के brain development के लिए बहुत अच्छा होता है, उसकी memory के लिए बहुत अच्छा होता है, और वो क्या है वो हम फिर कभी डिस्कस करेंगे। So please stay tuned with my channel. और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर देना, मेरे चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक ज़रूर पहुंचाना। Thank you for watching.